बकरी के बच्चे की बली चौधरी गाउं का बहुत ही बड़ा और अमीर आदमी था। उसकी शादी को 15 साल हो गए थे। लेकिन अभी तक उसके घर में कोई संतान नहीं थी। संतान के लिए उसकी पत्नी और चौधरी बहुत तरस्ते थे। बहुत से लोगों ने उन्हें सुझाव दिया था कि वो बच्चे को गोद ले लें लेकिन वो इस बात के लिए राजी ही नहीं थे। वो चाहता था कि अपनी ही संतान हो और उसकी संतान संपत्ती की हकदार बने। अमीर होने के साथ साथ दोनों अंदविश्वासी भी थे, हमेशा अंदविश्वास में यकीन करते थे। अच्छे डौक्टर के पास जाने की बजाए दोनों ज़ाड़ फूक करने वाले बाबाओं के पास जाते थे। बाबा, अब आप ही कुछ कीजिए, हम दोनों की उम्र बढ़ती ही जा रही है, बहुत जल्द हम भी बूडे हो जाएंगे, हमारी शादी को पूरे 15 साल हो गए है, लिकिन अभी तक हमारी कोई संतान नहीं है, बाबा, मेरी पतनी की महवारी ठीक से नहीं आती है, उसकी महवार रुपय का चड़ावा चड़ा दो, बहुत जल्द तुमारी पतनी गर्ब से हो जाएगी, जहां तक मैं देख पा रहा हूँ, बहुत जल्द तुमारे घर बच्चों की किलकारी गुंजने वाली है, बस बाबा, अब आपकी ही आस है, मैंने आपका बहुत नाम सुना है, बस के दूद में मेरे द्वारा दी गई औशदी मिला कर पिलानी है, और फिर देखो चमतकार, थोड़े ही दिनों बाद, मेरी या औशदी और बकरी का दूद कैसे काम करता है, तुमारी पतनी की महावारी भी ठीक हो जाएगी, और तुम्हें संतान का सुक्तो प्राप्त होगा जाडफूक वाले बाबा की यह बाते सुनकर, चौदरी और उसकी पतनी दोनों खुश हो जाते हैं, और वहाँ पर एक हजार लड़ू और ग्यारा हजार रुपए का चड़ावा चड़ा देते हैं, और खुशी-खुशी घर वापस आ जाते हैं, अब चौदरी को बकरी के दूद की तलाश थी, लेकिन पूरे गाओ में सिर्फ और सिर्फ कमल के घर में ही बकरी थी, चौदरी के आदमी कहते हैं कि वो कमल के घर बकरी के दूद के लिए बात करने जाएंगे, लेकिन चौदरी उनसे कहता है, नहीं, मैं खुद कमल के घर अपनी पतनी के लिए उसकी बकरी का दूद लेने जाऊंगा, बेटा, क्या तुम दोनों अंधविश्वास में अटके हो, इतने साल होगे तुम दोनों की शादी को, तब से लेकर आज तक तुम कितने जाड़ फूक वाले बाबाओं के पास गये हो, लेकिन आज तक उसका कुछ हल ही नहीं निकला, मैं देखती जाओ, महराज जी ने हमें कहा है कि बहुत जल्द हमें पुत्र प्राप्ती होगी, बस अब पोते को अपनी गोद में खिलाने के लिए तयार हो जाओ, राम तौबा, राम तौबा, ना जाने कब सुधरेगा ये चोधरी और इसकी बहु, कितने सालों से समझाए जा रही हूँ, ना जाने कौन सा ऐसा दिन होगा, जब ये इस बात को समझेंगे, और किसी अच्छे डॉक्टर के पास जाकर उपचार करवाएंगे। मजदूरी करती थी, और साथ में उसने एक माही नाम की बकरी रखी थी, माही बहुत अच्छा दूद देती थी, माही का एक छोटा सा काले रंग का बच्चा था, कमल की पतनी और बेटी माही और उसके बच्चे से बहुत जादा प्रेम करती थी, माही और उसके बच्चे को दोनों मा बेटी ने अपने घर की सदस्य की तरे रखा हुआ था कमल की पतनी मजदूरी करके आती और घर जाकर माही और उसके बच्चे की सेवा में लग जाती वही कमल की बेटी रिंकी भी स्कूल से बस घर जाने का इंतजार करती कि कब छुट्टी हो और घर जाकर वो अपनी माही और उसके बच्चे के साथ समय बिताए भाई कमल क्या मैं अंदर आ सकता हूँ अरे चौदरी साब आप आईए ना अंदर आईए चौदरी कमल को सारी बात बताता है कि उसे अपनी पतनी के लिए उसकी बकरी का हर रोज सुभ़ शाम दूद चाहिए और वो बकरी के दूद का मार्किट से ज़्यादा डवल भाव के पैसे देगा पैसे की बात सुनकर कमल तो बहुत ही खुश हो जाता है और वो चौधरी को दूद देने के लिए हा कर देता है वही कमल की पतनी उससे कहती है चौधरी सहब हमारी मही इतना भी दूद नहीं देती कि हम उसके दूद को बेच सके हमारी मही बस इतना ही दूद देती है जिसमें मेरी बेटी रिंकी का गुजारा होता है मेरी बेटी स्कूल जाती है तो उसे दूद की बहुत जरूरत है मैं चाहती हूँ मेरी रिंकी बेटी खूब पढ़े लिखे और मही का दूद बहुत अच्छा है इसलिए मैं उसे सुबह शाम उसका दूद पिलाती हूँ शीला तुम एक औरत का दर्द नहीं समझोगी क्या मेरी महावारी सही से नहीं चलती है इस वज़े से महाराज जी ने मुझसे कहा है कि अगर मैं बकरी का दूद सुबह शाम पियूँगी तो मेरी महावारी सही से आने लगेगी और बहुत जल्द मुझे बच्चा भी हो जाएगा क्या तो मेरे इस दर्द को समझ कर मुझे बकरी का दूद नहीं दोगी लेकिन अगर आपकी महावारी सही से नहीं आ रही है तो आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए इसका इलाज तो डॉक्टर के पास ही होता है निग की बेटी तुम आज कल के पढ़े लिखे बच्चे इस बात को नहीं समझोगे हर बात का इलाज डॉक्टर के पास नहीं रहता है बेटी ठीक है अगर आपको लगता है कि इससे आपकी माहवारी ठीक हो जाएगी और आपको संतान प्राप्ती होगी तो मैं अपनी बेटी के हिस्से में से थोड़ा सा दूद आपको देने के लिए तयार हूँ यह सुनकर चौधरी और उसकी पतनी बहुत खोश हो जाते हैं फिर हर रोस चौधरी का एक आदमी कमल के घर से बकरी का दूद ले जाता है और चौधरी बाबा द्वारा दी गई औशदी को दूद में मिला कर अपनी पतनी को पिला देता है चौधरी से दूद के बदले मिलने वाले पैसे कमल अपनी पतनी से जोर जबरदस्ती छीन लेता है बहुत दिनों तक दूद पीने से भी चौधरी की पतनी की महवारी ठीक रही होती और ना ही वो गर्बवती होती है दोनों फिर से उसी जाड़ फूक वाले बाबा के पास जाते है और उसे सारी बात बताते है चौधरी तुमारी पतनी पर बहुत बुरी आत्मा का साया है वो आत्मा नहीं चाहती कि तुम्हारे घर में संतान हूँ इतने सालों से उसने तुम्हारी पतनी के शरीर पर कबजा जमाया है। तभी तो मेरी ओशदी और बकरी के दूद ने काम नहीं किया है। अब इसका एक ही आखरी रास्ता बचा है। तो उसकी बली चड़ाई जा सकती है। यह सुनकर चौधरी और उसकी पतनी बहुत खुछ हो जाते हैं। फिर चौधरी कमल के पास उसकी बकरी के बच्चे की बली चड़ाने की बात करने आता है। कमल ये बकरी का बच्चा हमें दे दो इसके बदले मैं तुम्हें मूँ मांगी कीमत देने को तयार हूँ हाँ हाँ चोधरी सहब आप ले जाए ये बच्चा भला एक इंसान इंसान के काम नहीं आएगा तो क्या फाइदा बस आप इस बकरी के बच्चे के बदले मुझे अच्छा दाम दीजिएगा कुछ तो शर्म करो इतना गिर जाओगे मैंने ये कभी सोचा भी नहीं था पैसो के लिए तुम एक छोटे से बच्ची की बली चड़ाओगे शर्मानी चाहिए तुम्हें शुक्र करो कि तुम्हारी बेटी रिंकी यहां पर नहीं है वो स्कूल गई है नहीं तो उसकी नजरों में तुम आज गिर ही जाते माफ कीजिएगा चौधरी साहब आप बहुत बड़े अंधविश्वास में फसे हुए हैं उस दिन मैंने दूध देने के लिए आपको मना नहीं किया इसलिए कि शायद मही के दूध से आपकी पत्नी को बच्चा हो जाए लेकिन आज आप एक छोटे से बच्ची की बली चढ़ाने के लिए हमें पैसो का लालच दे रहे हैं महربानी करके आप यहां से चले जाएए चौदरी और उसकी पत्नी वहां से जैसे ही बहर निकलते हैं कमल मौका पाते ही उनके पीछे-पीछे आता है और उन्हें कहता है कि जब उसकी पत्नी दिहाडी मच्दूरी लगाने जाएगी और उसकी बेटी रिंग की स्कूल जाएगी, तब वो बकरी का बच्चा उन्हें पहुचा देगा, लेकिन उसके बदले में वो उसे मूँ माँगे पैसे दे, यह बात कमल के मूँ से सुन कर चौदरी और उसकी पतनी बहुत खुश हो जाते हैं और उसे मूँ माँगी रकम दे देते हैं कमल पैसे तो तुम्हें मूँ मांगे मिल गए हैं लेकिन याद रखना ठीक 12 बजे बकरी के इस काले बच्चे की बली चड़ेगी तो तुम्हें ठीक समय पर बच्चा ले आना है अगली सुभा कमल पतनी और बेटी के घर से निकलते ही बकरी के बच्चे को वहां से उठा कर ले जाता है चौदरी को दे आता है मालिक मालिक कहां ले जा रहे हैं आप मेरे बच्चे को छोड़ दीजिए वो बहुत छोटा है मालिक वो मेरे दूद के बिना नहीं रह सकता मा मा मुझे तुम्हें छोड़ कर नहीं जाना है मा मुझे मालिक बतानी कहां ले जा र कमल बेरहम होकर एक मा से बच्चे को अलग करके चौधरी के पास पहुचायाता है जब कमल की पतनी और बेटी घर आती हैं और देखती हैं कि माही के साथ उसका बच्चा नहीं है और माही बहुत रो रही है माही तुम क्यों रो रही हो और तुम्हारा बच्चा कहा है मालकन मालिक मेरे छोटे से बच्चे को उठा कर ले गए है ना जाने मेरे छोटे से बच्चे के साथ क्या हुआ होगा मालकन मेरे बच्चे को बचा लीजिए मा पिताजी जरूर बच्चे को लेकर चौदरी के घर गए होगे इससे पहले कि कोई अनोनी हो जाए हमें जल्दी से वहाँ पहुशना होगा मही तुम चिंता ना करो हम तुम्हारे बच्चे को सही सलामत वापस लेकर आएंगे जैसे ही वो ढोंगी जाड़ फूक वाला बाबा बच्चे की बली चड़ाने वाला होता है कि तभी कमल की पत्नी और बेटी पुलीस को लेकर वहाँ पहुच जाते है जिसने एक छोटे से बच्चे को एक माँ से अलग करके चंद पैसों के लिए किसी को बली चड़ाने के लिए बच्चे को बेच दिया चलो तुम सबको मैं गिरफ़तार कर रहा हूँ और तुम सब को इस चीज के लिए कड़ी से कड़ी सजा मिलेगी दरोगा जी हम कोई गलत काम नहीं कर रहे हैं और ये बकरी का बच्चा मैंने इस कमल से मू मांगी कीमत दे कर खरीदा है अब मैं इस बच्चे की बली चड़ाऊं या इसके साथ कुछ भी करूँ मुझे कोई नहीं रोक सकता शर मानी चाहिए चोधरी जी आपको आज के जमाने में रहकर आप ऐसी अंध विश्वासी बातों पर यकीन करते हैं और इन ढोंगी जाड फूक वालों में यकीन रखते हैं जो आपको बेवकूब बनाकर लाखो रुपे लूट रहे हैं पंदरा साल से आपको आउलाद नहीं हुई जानते हैं क्यूं इसी वज़े से क्यूंकि आप अंध विश्वास में अटके वे हैं अगर आज तक आपने अपनी पत्नी का डॉक्टर से उपचार करवाया होता तो आपके पत्नी की महवारी का सरकल भी ठीक हो जाता समय से उसे महवारी आती डॉक्टर आपके पत्नी की कुछ जाच करवाते उसके बाद अच्छे से उपचार होता दवाईयां लगती और समय से आपको उलाद का सुख भी प्राप्त होता अंद विश्वास के चलते किसी मासूम दूद पीते बच्चे को उसकी मासे अलग करके बली चड़ा देते हो और भाबा आप, आप तो आज मेरी नजरों में गिर गए हो अब आप मेरे बाप कहलाने के लायक नहीं हो देखार है आप सभी लोगों पर रिंकी की यह बाते सुनकर सब की गर्दन जुक जाती है सब शर्मिंदा हो जाते हैं चौदरी और उसकी पतनी भी रिंकी की बात को समझ जाते हैं और शर्मिंदा होकर उनसे माफी मांगते हैं फिर पुलीस इंस्पेक्टर सबको वहां से गिरफतार करके ले जाते हैं इस तरह से माही का बच्चा भी बच जाता है और रिंकी और उसकी मा माही के बच्चे को जाकर माही से मिलवा देते हैं माही अपने बच्चे को वापस पा पर नंदू बहुत ही गरीब था, उसके पास इतने पैसे नहीं होते कि वो अपने परिवार को अच्छा खाना पीना खिला सके, रूखा सूखा ही सही, पर अपने परिवार को एक समय का खाना खिला ही लेता था वो, इस बात से उसकी पतनी उससे हमेशा चिड़ी रहती थी, कि वो उन्हें अच्छा खाना नहीं खिला पाता, अरे क्या तुम हमेशा इस बकरी और इसके मेमने पे अपना समय बरबाद करते फिरते हो, हमेशा इसकी सेवा में लगे रहते हो, इतनी सेवा कभी तुमने अपनी परिवार की नहीं की, बस अब बहुत होगे, इनकी खातिरद जानवरों से, तुम कुछ भी कहलो, मैं इनकी सेवा करना नहीं छोड़ सकता, अगर हम जानवरों की सेवा करेंगे न, तो इससे हमें बहुत सुक प्राप्त होगा, और रही अच्छे-च्छे खाने की बात, तो जितना मैं कर पाता हूँ, उतना ही खिला देता हूँ, और भ भी खेत जा रही थी, कि तभी उसे पडोसी के घर से खाने की अच्छी-च्छी खुश्बू आने लगी, और वो रुक्के खुश्बू लेने लगती है, आहा, पडोसी के घर से कितनी अच्छी खुश्बू आ रही है खाने की, कैसी किस्मत पाई है मैंने, कभी भी अच्छ यही रुक के खुश्बू सूंग लेती हूँ नंदू की पतनी वहीं बैठ के खाने की खुश्बू लेने लगती है तभी अमीर पडोसी बाहर आता है और उस पे खुब चिलाता है तुम क्या मेरे घर की ताका जाकी कर रही हो चोरी करने का तो नहीं सोच रही हो न नहीं नहीं मैं चोर नहीं हूँ चलो चलो निकलो यहां से पडोसी नंदू की बीवी को वहां से निकाल देता है फिर कुछी दिन बाद उस पडोसी की बीवी बहुत बीमार हो जाती है वो अपनी पत्नी को बड़े तांत्रिक के पास ले जाता है और जाड़ फूख करवाता है पर उसकी पत्नी सही नहीं होती तबी एक तांतरिक सेट को बताता है कि उसकी पत्नी तबी ठीक हो सकती है, जब वो एक बहुत बड़ी पूजा कराएगा, जिसमें एक काली बकरी की बली लगेगी, जल्दी से जल्दी वो काली बकरी का इंतिजाम करें। काली बकरी तो गाउं में बस नंदू के पास ही थी, सेट नंदू के पास आता है, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? हाँ हाँ सेट जी, आ आ जाईए, पर आज हम गरीबों के घर में कैसे आना हुआ, आप तो हम जैसे लोगों की तरफ देखना भी पसंद नहीं करते? वो, नंदू, मेरी बीवी बहुत बीमार है, तांतरिक बाबा ने कहा है कि मेरी बीवी तबी ठीक होगी, जब काली बकरी की बली लगेगी, और मेरी नजर में तो सिर्फ तुम्हारे पास ही काली बकरी है, मैं तुम्हारे आगे हाथ चोड़ता हूँ, मेरी मदद करो, मैं त इसी को भी नहीं दे रहे, तुम घवराओं मत, देखिए सेट जी, हम गरीब सही, लेकिन पैसे के लालच में ऐसे व्यापार नहीं करते, आप चाहें मुझे जितने पैसे दे दे, मैं बकरी नहीं बेचूंगा, नंदू सेट को बकरी देने से इंकार कर देता है, और सेट को उ अराम से घर बैटके अच्छा-च्छा खाते, वैसे भी तुम किसी काबिल नहीं हो, बीवी को कुछ उसकी पसंद का खिलाप आओ, कैसी औरत हो तुम, मैं जानता हूँ तुम्हें मही से दिक्कत है, पर एक औरत होके तुम ये बात नहीं समझ रही हो, कि उसके दो बच्चे हैं, जो उसका दूद पीते हैं, तुम चाहती हो, मैं दूद पीते बच्चो को उनकी मा से अलग करके बली चड़ाने के लिए दे दूँ, ऐसा कभी नहीं होगा, पागल औरत, ये बात नंदू की पतनी भूल नहीं पाती, उसे अच्छा-च्छा खाना था, खाने की बहुत भूकी थी, और इतने सारे पैसो का लालच भी था, कि बकरी बेच के सेट खूब पैसे देगा, एक दिन नंदू किसी काम से बाहर जाता है, तबी नंदू की बीवी सेट के घर जाती है, प्रणाम सेट जी, अहां, तुम यहां क्यों आई हो, बकरी देने से तो तुमारे पत बस जो भाव आप दे रहे थी, उसका दुगना दे दीजिए, दो गुना नहीं, मैं तुमें चो गुना भाव दूँगा, बस बकरी दे दो, सेट नंदू की बीवी को खूब सारे पैसे देता है, जिससे देखके नंदू की बीवी की आँखे फट जाती है, और वो खुशी से चलती बन, मा, मा, ये लोग आपको कहां ले जा रहे हैं मा, मेरे भी कुछ समझ में नहीं आ रहा, कहां ले जा रहे हैं, पता नहीं, शायद मुझे बेच दिया, पर इतने छोटे-छोटे बच्चों की मा को कौन बेच सकता है भला, ना जाने मालक भी कहां रह गए, वरना वो मुझको कभे बेचने नहीं देते, नंदू की बीवी मही की रसी खोल के मही को सेट को सौब देती है, मही और उसके बच्चे रोते रहते हैं, मा, मा, हमें छोड के ना जाओ, मेरे बच्चों, बच्चे मही के बिना तड़ते रहते हैं, नंदू की बीवी मही को बेचे ह पैसो से खूब सारा राशन खरीद के लाती है और अपनी पसंद के ढेरोग पकवान बना के बाहर बैट के खाने लगती है। नंदू की बीवी खाना खा रही होती है कि तबी नंदू और उसकी बेटी आ जाते हैं। अरे ये तो मितने सारे पकवान कहां से खा रही हो क्यूं मैं अच्छे पकवान नहीं खा सकती क्या हमारे घर में हमेशा रूखा सुखा ही बनता है मैं इसलिए पूछ रहा हूँ ये पकवान कहां से आए बाबा? बाबा मही नहीं मिल रही है और उसके बच्चे भी बहुत रो रहे हैं नहीं मिल रही? क्या मतलब है? कहां जा सकती है? नंदू और उसकी बेटी मही को हर जगे तलाज करते हैं पर मही कहीं नहीं मिलती हाँ बेच दिया मैंने उसे सेट को और सेट ने इतने सारे पैसे दिये हैं कि तुम सारी उमर घर बैठे खा सकते हो मा तुम कितनी बुरी हो इतने छोटे छोटे बच्चों को उसकी मा से अलग कर दिया वो भे बली चड़ाने के लिए अगर मुझे भे तुमसे कोई दूर कर दे तो ऐसा ना कहो बेटी तुझे मुझसे कोई दूर नहीं कर सकता सेट तांत्रिक को बुला के अपनी बीवी के लिए पूजा करवा रहा होता है फिर जैसे ही मही की बली देने वाला होता है कि तभी नंदू और उसकी बेटी पुलीस को लेकर वहां पहुँच जाते हैं किरफतार कर लीजे इंस्पेक्टर सहब इस सेट और इस तांत्रिक को ये बेजुबान बकरी की बली दे रहे हैं नंदू मैंने इस बकरी के धेर सारे पैसे दिये हैं इंस्पेक्टर सहब खरीद के लाया हूँ मैं इस बकरी को ये लो सेट तुम्हारे सारे पैसे वापिस और हमें हमारी बकरी वापिस करो मैं पैसो के लालच में अंधी हो गई थी एक मा को उसके बच्चों से अलग करके पाप किया मैंने तुम पागल हो गए हो सब पूजा में विधान डाल रहे हो हाँ सेट इस बीमारी का इलाच बस डॉक्टर ही कर सकते हैं तुम कितनी भी बलियां लगा लो तुम्हारी पतनी कभी ठीक नहीं हो सकती सेट तुम्हारी पतनी कैसे ठीक होगी जब तुम दूद पीने वाले बच्चों से उनकी मा को चीन के उसकी बली लगाओगे अंद विश्वास से बाहर निकलो और अच्छे से डॉक्टर से अपनी बीवी का इलाच करवाओ सब की बात का सेट पर असर होता है और वो बहुत शर्मिंदा होता है कितना गलत करने जा रहा था मैं आज अगर आप लोगों ने सही समय पर आकर मुझे नहीं रोका होता तो मेरे हादों से कितना बड़ा पाप हो जाता अंद विश्वास में डूब गया था मैं कोई सही रहा दिखाने वाला नहीं था अब मुझे समझ में आ गया है कि मुझे अपनी पतनी का इलाज कैसे करवाना है ये लीजिए आप इस बकरी को इसके बच्चों के पास ले जाईए नंदु मही को घर ले आता है और बच्चे अपनी मा को देख के बहुत खुश हो जाते हैं इसके बाद नंदु की बीवी भी सुधर जाती है और फिर नंदु और उसकी बेटी की तरे मही और उसके बच्चों की खूब सेवा करती है यदि आप ऐसी कहानिया और देखना चाते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी सारी नई वीडियोस आप सबसे पहले देख सकें